हेलो स्टूडेंट्स, हम धातुओं के रासायनिक गुणधर्म कर रहे हैं अपनी पिछली वीडियो से। तो हम धातुओं का एक और रासायनिक गुण आज पढ़ेंगे और समझेंगे कि धातुएँ अम्लों के साथ कैसे अभिक्रिया करती हैं। तनु अम्ल के साथ या सांद्र अम्ल के साथ जिसके साथ भी अभिक्रिया करती हैं तो वो किस तरह से करती हैं, और ऐसा भी हो सकता है कि वो क्रिया करें ही ना किसी भी अम्ल के साथ, चाहे वो सांद्र हो या तनु हो। तो इसके लिए भी हम क्रियाकलाप के द्वारा ही ये पता लगा सकते हैं कि क्या सभी धातुएँ अभिक्रिया करती हैं और जो करती हैं वो किस तरह से करती हैं। तो इसके बारे में जो रासायनिक अभिक्रियाएँ, जब आपने रासायनिक अभिक्रियाओं और समीकरण के बारे में जब आपने पढ़ा होगा तो आपने उसमें देखा होगा कि जब धातुएँ अम्ल के साथ अभिक्रिया करती हैं तो हाइड्रोजन गैस उत्पन्न करती हैं। आप पहले ही अध्ययन कर चुके हैं कि धातुएँ अम्ल के साथ अभिक्रिया करके संगत लवण तथा हाइड्रोजन गैस प्रदान करती हैं। मतलब धातु का वो लवण बनता है अम्ल के साथ और साथ ही हाइड्रोजन गैस बनती है। लेकिन क्या सभी धातुएँ इस प्रकार अभिक्रिया करती हैं? उसके लिए ये क्रियाकलाप है कि वैसे ही बिल्कुल है कि जैसे आप पहले रासायनिक गुणधर्मों को आपने पढ़ा और उनमें क्रियाकलाप थे, तो इसमें भी क्रियाकलाप में भी, इस एक्टिविटी में भी कई तरह के धातुओं को इकट्ठा किया जाता है। अलग-अलग सब धातुओं का थोड़ी-थोड़ी मात्रा ली जाती है। जैसे सिर्फ यहाँ पर हमें सोडियम और पोटेशियम नहीं लेना है। क्यों नहीं लेना है? क्योंकि हम दो रासायनिक गुणों से समझ चुके हैं कि पोटेशियम और सोडियम बहुत अधिक अभिक्रियाशील धातुएँ हैं, तो अम्ल के साथ इनकी अभिक्रिया करवाना खतरनाक हो सकता है। इसलिए जब हम धातुओं की अम्लों के साथ अभिक्रिया के बारे में पढ़ रहे हैं तो सोडियम और पोटेशियम को नहीं लेना है, बाकी धातुओं को हमें लेना है, उनके थोड़े-थोड़े टुकड़े लेने हैं और पहले उन्हें रेगमाल से रगड़कर साफ करना है। क्योंकि आपने पढ़ा कि जब धातुएँ ऑक्साइड, वायु में जब धातुओं का दहन किया जाता है तो कई धातुएँ ऐसी हैं जैसे मैग्नीशियम है, कैल्शियम, मैग्नीशियम है, जिंक है, एल्यूमिनियम है, इन ये क्या करती हैं, सामान्य ताप पर इनके ऊपर मैग्नीशियम ऑक्साइड, मैग्नीशियम के ऊपर मैग्नीशियम ऑक्साइड, एल्यूमिनियम के ऊपर एल्यूमिनियम ऑक्साइड, इनके ऊपर अपने अपने ऑक्साइड की एक परत जम जाती है। हो सकता है ऑक्साइड ना हो उनके ऊपर, कोई दूसरा यौगिक भी हो। जैसे जो धातुएँ ठीक-ठीक अभिक्रियाशील होती हैं, बहुत ज़्यादा भी नहीं है, बहुत कम भी नहीं है, अगर उनको वो खुली पड़ी रहती हैं कई दिन तक तो वायुमंडल में कई तरह की गैसें हैं, आप सबको पता है, तो किसी भी गैस के साथ वो अभिक्रिया कर सकती हैं और उस गैस से के साथ अभिक्रिया से बनने वाला यौगिक उस धातु के टुकड़े पर परत बना सकता है। तो इसलिए जब भी हम धातुओं की किसी भी पदार्थ के साथ अभिक्रियाशीलता की, को चेक करते हैं तो सबसे पहले हमें क्या करना होता है कि धातु को रेगमाल से साफ करना होता है, ताकि अगर उसके ऊपर किसी पदार्थ की परत जम भी गई है तो वो रेगमाल से रगड़ने पर उतर जाए और धातु जो है वो निकल कर बाहर आ सके। ठीक है, किसी भी पदार्थ के साथ आप अभिक्रियाशीलता अगर देख रहे हो, हर बार आपको धातुओं को लेते, लेने के बाद उनको पहले रेगमाल से साफ करना है। तो यहाँ भी हम वैसे ही करेंगे। अम्ल के साथ जब हम अभिक्रियाशीलता देख रहे हैं तो हमने अलग-अलग धातुओं के सोडियम और पोटेशियम को छोड़कर कुछ चार पांच धातुओं के टुकड़े लेने हैं और उनको रेगमाल से अच्छे से रगड़कर साफ करना है। और इसके बाद जो है इनको हाइड्रोक्लोरिक अम्ल, अलग-अलग परखनलियों में हमने हाइड्रोक्लोरिक अम्ल लेना है। अगर आपने चार धातुएं ली हैं तो आपने चार परखनलियाँ लेनी हैं और उनके अंदर आपने हाइड्रोक्लोरिक अम्ल डाल देना है चारों के अंदर, ठीक है। और इनके अंदर थर्मामीटर भी लटकाना है। थर्मामीटर ऐसे लटकाना है, आपको किसी धागे से बांधकर थर्मामीटर को लटका देना है इसमें। और थर्मामीटर ऐसे लटका होना चाहिए कि उसका जो बल्ब है नीचे वो इसमें डूबा होना चाहिए अम्ल में, ठीक है, बाहर ना हो अम्ल से, क्योंकि हमें जब धातुएँ अम्ल के साथ अभिक्रिया करेंगी, जब हम इसमें धातु को डालेंगे और वो अभिक्रिया करेंगी तो हमें देखना है कि किस तरह से तापमान में परिवर्तन होता है, तापमान बढ़ता है या कम होता है, तो वो हम थर्मामीटर से ही पता लगा सकते हैं। मान लो आपने एक परख नली ली, आपने उसके अंदर जिंक का टुकड़ा डाल दिया, तो जिंक का आप टुकड़ा डालते हैं तो अगर उसका तापमान बढ़ जाता है, यानी कि वो अभिक्रिया अगर ऊष्माक्षेपी है, ऊष्मा उत्पन्न करती है, तो तापमान बढ़ेगा। तो तापमान बढ़ा या नहीं बढ़ा वो हमें थर्मामीटर से ही पता चलेगा, इसलिए हमें थर्मामीटर इसमें लटकाना ज़रूरी है। अब इसमें जो है धातु का टुकड़ा हमें सब में डाल देना है, अलग-अलग टुकड़े जो हैं, और फिर हमें देखना है कि उसमें आपको बुलबुले बनते हुए दिखाई देंगे। जिसमें भी अभिक्रिया हो रही होगी ना, उसमें बुलबुले बनते हुए दिखाई देंगे। बुलबुलों का मतलब ही है कि अभिक्रिया हो रही है। आपने धातु का टुकड़ा डाल दिया इसमें और आप इस टुकड़े के ऊपर चारों तरफ आप देखोगे छोटे-छोटे बुलबुले निकल रहे हैं। वो बुलबुले का मतलब है कि अभिक्रिया हो रही है धातु और अम्ल के बीच में। और अगर तेज़ी से बुलबुले निकल रहे हैं तो तेज़ अभिक्रिया हो रही है, अगर कम बुलबुले निकल रहे हैं तो कम अभिक्रिया हो रही है। तो आपको यही देखना है कि बुलबुले तेज बन रहे हैं या धीरे-धीरे बन रहे हैं। बुलबुले बनने की दर को सावधानी से देखिए, कौन सी धातुएं तनु हाइड्रोक्लोरिक अम्ल के साथ तेज़ी से अभिक्रिया करती हैं और कौन सी कम अभिक्रिया करती हैं, कौन सी धातु वाली परख नली में सबसे ज़्यादा तापमान में अंतर आया। तो ये देखकर हम बता सकते हैं कि कौन सी धातु ज़्यादा अभिक्रियाशील है।
जो दो, हम दो रासायनिक गुणों में, हम दो अभिक्रियाओं में, दो क्रियाकलापों में ये समझ चुके हैं। एक तो धातुओं की का वायु में दहन और धातुओं की जल के साथ अभिक्रिया, कि कौन सी धातुएँ ज़्यादा अभिक्रियाशील हैं, कौन सी सबसे कम अभिक्रियाशील हैं और कौन सी बीच में आती हैं। तो ये भी हम यहाँ पर भी यही देखेंगे कि चाहे हमें वही धातुएँ मिलेंगी, सबसे अधिक अभिक्रियाशील वही धातुएँ होंगी जो हमने पहले दो में देखा, सबसे कम भी वही होंगी जो हमने पहले दो में देखा, लेकिन फिर भी आपको ये करना है ताकि आप अच्छे से समझ जाएँ कि हाँ, हर बार यही धातुएँ आती हैं जो कि सबसे अधिक अभिक्रियाशील हैं और यही धातुएँ आती हैं जो सबसे कम अभिक्रियाशील हैं और यही धातुएँ हैं जो कि बीच की श्रेणी में आती हैं, बीच की उनकी अभिक्रियाशीलता है, ना भी बहुत कम है ना ही बहुत ज़्यादा है। तो आपने ये सब नोट करना है और इसके लिए मैं आपको जिंक की अम्ल के साथ अभिक्रिया का एक छोटा सा एक्सपेरिमेंट भी दिखाऊंगी कि कैसे जिंक अम्ल के साथ तनु हाइड्रोक्लोरिक अम्ल के साथ अभिक्रिया करता है। तो वो मैं आपको दिखाती हूँ, आपको पहले ध्यान से देखना है। उसके आप देखो इसमें थोड़ा सा हमने तनु हाइड्रोक्लोरिक अम्ल लिया, इसके अंदर हम जिंक धातु के कुछ टुकड़े डालेंगे। सॉरी, तनु हाइड्रोक्लोरिक अम्ल नहीं, हमने सांद्र हाइड्रोक्लोरिक अम्ल लिया है। इसमें जिंक के टुकड़े डालते आप देखो कैसे परख नली में से धुआं निकलना शुरू हो गया है ऊपर। आप देखो इसमें धुआं निकल रहा है परख नली में, ठीक है। इसमें जैसे ही माचिस की तीली लगेगा कैसी आवाज़ आई, दोबारा से देखो। तो आपने देखा कैसे जब जिंक का टुकड़ा जैसे ही हाइड्रोक्लोरिक अम्ल में डाला हमने, सांद्र हाइड्रोक्लोरिक अम्ल में जैसे ही जिंक का टुकड़ा डाला, उसमें बुलबुले बनने शुरू हो गए, ऊपर से धुआं भी निकलना शुरू हो गया परख नली में से। और जैसे ही हम उसके पास, परख नली के मुंह के पास जलती हुई माचिस की तीली या मोमबत्ती लेकर जाते हैं तो कैसे पॉप की आवाज़ आती है, एकदम से फटक की आवाज़ आती है, है ना। और वो जो हम लेके गए थे, वो जो माचिस की तीली उसके पास लेकर गए थे, वो बुझ जाती है। तो हमने दो बार ये देखा कि आ, मतलब वो क्या है, दो बार क्यों ऐसा हुआ। पहले तो आपको ये समझना ज़रूरी है कि दो बार ऐसा क्यों हुआ और दोनों बार ही क्यों हुआ। क्योंकि जब जिंक की हाइड्रोक्लोरिक अम्ल के साथ अभिक्रिया हुई तो उसमें हाइड्रोजन गैस बन रही है। ये मैंने आपको पहले भी बताया कि जब धातुएं अम्लों के साथ अभिक्रिया करती हैं तो हाइड्रोजन गैस उत्पन्न होती है। अब हमें कैसे पता चलेगा जो गैस निकल रही है वो हाइड्रोजन गैस है? वो ऑक्सीजन गैस भी हो सकती है, वो कार्बन डाइऑक्साइड गैस भी हो सकती है।
तो हाइड्रोजन गैस का टेस्ट करने के लिए, उसकी जांच करने के लिए आ, हम उस परख नली के मुंह के पास एक जलती हुई माचिस की तीली लेकर जाते हैं। अब क्योंकि जो हाइड्रोजन गैस है वो ज्वलनशील है, वो एकदम से आग पकड़ लेती है, ठीक है, तो जो उसमें से हाइड्रोजन गैस आ रही थी ना वो एकदम से जल गई और इतनी तेज वो जली, इतनी तेज वो उसका ज्वलनता ज्वलनशीलता थी कि उसने उस माचिस की तीली को बुझा दिया। अब हाइड्रोजन गैस तो उसमें से और भी निकल रही है। आपने पहले माचिस की तीली लेके गए तो वो हाइड्रोजन गैस जल गई जो बाहर निकल रही थी उसके मुंह से, परख नली के अंदर से बाहर निकल रही थी। फिर अंदर और अभिक्रिया हो गई और हाइड्रोजन गैस बन गई। आप दोबारा उसके पास माचिस की तीली लेके गए तो वो दोबारा से बुझ गई, वही फटफट की आवाज़ के साथ। तो उससे ये प्रूव होता है, उससे हमारी हम ये जांच कर सकते हैं कि जो इस अभिक्रिया में गैस बन रही है वो हाइड्रोजन गैस है, ठीक है। तो वो हाइड्रोजन गैस का टेस्ट करने के लिए हम उसके पास जलती हुई माचिस की तीली ले जाते हैं। तनु, तो अब हम इसमें देखेंगे कि तनु हाइड्रोक्लोरिक अम्ल के साथ मैग्नीशियम, आपको ये चीज़ ध्यान रखनी है कि वहाँ हमने सांद्र हाइड्रोक्लोरिक अम्ल लिया था उस प्रयोग में, और सांद्र हाइड्रोक्लोरिक अम्ल के साथ अभिक्रिया ज़्यादा तेज होती है। वैसे जब भी ऐसी अभिक्रियाएं करवाई जाती हैं तो तनु अम्ल लिए जाते हैं और तनु अम्ल के साथ अभिक्रिया थोड़ी कम होती है, लेकिन हमने हाइड्रोजन गैस की उपस्थिति की जांच करनी थी, इसलिए हमने जो अम्ल लिया वो सांद्र लिया लेकिन कम मात्रा में लिया और उससे ज़्यादा हाइड्रोजन गैस निकली, तेज़ी से निकली। लेकिन यहाँ जो क्रियाकलाप में है, और नॉर्मली जब हम क्रियाकलाप बच्चों को ये एक्टिविटी करके दिखाई जाती है तो तनु हाइड्रोक्लोरिक अम्ल ही लिया जाता है। तनु हाइड्रोक्लोरिक अम्ल के साथ मैग्नीशियम ने कैसे क्रिया की, हाइड्रोजन ने एल्यूमिनियम में कैसे क्रिया की, जिंक ने कैसे क्रिया की और आयरन ने कैसे क्रिया की, इनके लिए आपको समीकरण लिखने हैं। तो ये आपको समीकरण लिखने आते ही होंगे, जैसे कि मैंने आपको, जैसे आपने रासायनिक अभिक्रियाओं वाले चैप्टर में भी किया होगा कि जब जिंक हाइड्रोक्लोरिक अम्ल के साथ अभिक्रिया करता है तो ये जिंक क्लोराइड बनाता है। यही हमने ऊपर पढ़ा है कि धातुएं अम्ल के साथ अभिक्रिया करके लवण बनाती हैं और हाइड्रोजन गैस बनाती हैं। ऐसे ही आप एल्यूमिनियम के लिए भी लिख सकते हो, तो उसमें एल्यूमिनियम क्लोराइड बनेगा। अगर आप जिंक मैग्नीशियम के लिए लिखते हो तो मैग्नीशियम क्लोराइड बनेगा और आयरन के लिए लिखते हो तो आयरन क्लोराइड बनेगा। जब धातुएं नाइट्रिक अम्ल के साथ क्रिया करती हैं तो हाइड्रोजन गैस उत्सर्जित नहीं होती है, क्योंकि जो नाइट्रिक अम्ल है, नाइट्रिक अम्ल क्या होता है, एच एन ओ थ्री, ये नाइट्रिक अम्ल है। नाइट्रिक अम्ल जो होता है ये बहुत अच्छा ऑक्सीकारक होता है, ये ऑक्सीकृत कर देता है दूसरे पदार्थ को।
जो नाइट्रिक अम्ल है वो दूसरे पदार्थ को ऑक्सीकृत कर देता है, यानी कि उसको ऑक्सीजन देता है। तो इसीलिए जब हम किसी भी धातु की नाइट्रिक अम्ल के साथ अभिक्रिया करवाते हैं तो हाइड्रोजन गैस नहीं मिलती है हमें। क्यों नहीं मिलती है? क्योंकि जो हाइड्रोजन गैस बनी थी उसको ये नाइट्रिक अम्ल ऑक्सीकृत कर देता है, उसको ऑक्सीजन दे देता है। अब आप सोचो कि जब हाइड्रोजन को ऑक्सीजन मिलेगी तो क्या बनेगा? इनके मिलने से तो जल बनता है, इसलिए जल का निर्माण होता है। आप इसको ध्यान से पढ़ो। जब धातुएँ नाइट्रिक अम्ल के साथ अभिक्रिया करती हैं तो हाइड्रोजन गैस उत्सर्जित नहीं होती है, क्योंकि नाइट्रिक अम्ल एक प्रबल ऑक्सीकारक होता है जो उत्पन्न हुई हाइड्रोजन गैस को ऑक्सीकृत करके जल में बदल देता है एवं स्वयं नाइट्रोजन के किसी, स्वयं मतलब नाइट्रिक अम्ल जो है वो खुद नाइट्रोजन के किसी ऑक्साइड में अपचयित हो जाता है। नाइट्रिक अम्ल से नाइट्रोजन का इनमें से कोई भी ऑक्साइड बन सकता है। कौन सा ऑक्साइड बनेगा ये निर्भर करता है कि इसके साथ अभिक्रिया करने वाली धातु कौन सी है, कम अभिक्रियाशील है या अधिक अभिक्रियाशील है। लेकिन मैग्नीशियम और मैंगनीज ये अति तनु नाइट्रिक अम्ल के साथ अभिक्रिया करके अगर आपने नाइट्रिक अम्ल बहुत तनु ले लिया, बहुत तनु का मतलब है कि नाइट्रिक अम्ल में बहुत ज़्यादा पानी डाल दिया आपने, जल मिला दिया, तो वो बहुत अधिक तनु बन जाएगा। उनके साथ मैग्नीशियम तथा मैंगनीज ये हाइड्रोजन गैस उत्पन्न कर सकती हैं अगर आपने अति तनु नाइट्रिक अम्ल लिया है तो, ठीक है, तब हाइड्रोजन गैस बन सकती है। बुलबुले बनने की दर, जो जब तनु हाइड्रोक्लोरिक अम्ल के साथ हमने धातुओं की अभिक्रिया देखी तो विभिन्न धातुएँ हमने ली और तो उसमें आप देखोगे कि मैग्नीशियम के साथ जो बुलबुले बनने की दर थी ना वो सबसे अधिक होगी। जो हमने अलग-अलग धातुएँ ली उनमें मैग्नीशियम, सोडियम और पोटेशियम तो हमने लिया ही नहीं। हमने स्टार्टिंग में ही कहा कि सोडियम और पोटेशियम नहीं लेना है क्योंकि वो बहुत अधिक अभिक्रियाशील हैं और जो अम्ल आप तनु हाइड्रोक्लोरिक अम्ल लोगे या तनु नाइट्रिक अम्ल लोगे तो उसमें जल तो होगा ही, और अगर आप उसमें डालते हो उन दोनों में से किसी भी एक धातु को तो आपको पता है कि जल के साथ कैसे अभिक्रिया करती हैं वो, ऊपर से अम्ल भी है तो बहुत खतरनाक अभिक्रिया हो जाएगी। इसलिए हम सोडियम और पोटेशियम की अभिक्रिया अम्ल के साथ नहीं देखते हैं। वो करती हैं अभिक्रिया लेकिन हम करवा के नहीं देखते हैं, क्रियाकलाप में, एक्टिविटी में हम दूसरी धातुएँ लेते हैं। तो जब हम दूसरी धातुएँ लेते हैं तो उनमें मैग्नीशियम के साथ बुलबुले बहुत तेज़ी से बनते हैं। इसका मतलब क्या है कि मैग्नीशियम बहुत तेज़ी से अभिक्रिया करता है और जो अभिक्रिया है वो सबसे अधिक ऊष्माक्षेपी है, उसमें सबसे अधिक ऊष्मा निकलती है। तो अभिक्रियाशीलता जो है वो इस क्रम में होगी, सबसे अधिक अभिक्रियाशील है मैग्नीशियम, फिर एल्यूमिनियम, फिर जिंक और फिर आयरन।
जब हमने वायु में धातुओं का दहन किया था तो मैंने आपको अभिक्रियाशीलता का यही क्रम बताया था कि सबसे अधिक अभिक्रियाशील मैग्नीशियम होता है इन चारों में से, फिर एल्यूमिनियम, फिर जिंक और सबसे कम आयरन होता है, लोहा होता है। तो ये हम जो अलग-अलग रासायनिक गुणधर्म देख रहे हैं, इनसे अलग-अलग धातुएँ हम क्यों ले रहे हैं बार-बार? इसलिए ही ले रहे हैं कि जिनकी हमें अभिक्रियाशीलता के बारे में पता नहीं है कि किसकी कम है किसकी ज़्यादा है, हम तुलना नहीं कर पा रहे हैं, वो किसी ना किसी अभिक्रिया में जाकर तो उनके बारे में पता चलेगा ही चलेगा। तो यहाँ पर अम्ल के साथ जब हम इनकी अभिक्रिया देखेंगे तो हमें यहाँ पता चल जाएगा कि मैग्नीशियम के साथ बुलबुले बहुत तेज़ी से बनते हैं और बहुत अधिक ऊष्मा उत्पन्न होती है, और से सबसे कम बुलबुले उत्पन्न होते हैं लोहे के साथ, आयरन के साथ, ठीक है। और कॉपर अगर हम ले लें, तांबा ले लें, तो तांबे के केस में ना तो बुलबुले बनते हैं और ना ही तापमान में कोई परिवर्तन होता है। मतलब ना तो उसमें गैस बनती है, हाइड्रोजन गैस, हाइड्रोजन गैस नहीं बनी तो मतलब कोई अभिक्रिया ही नहीं हुई, और तापमान में भी परिवर्तन नहीं हुआ, तो इसका भी मतलब यही है कि अभिक्रिया नहीं हुई। तो कॉपर तनु, कॉपर जो है वो हाइड्रोक्लोरिक, कॉपर हाइड्रोक्लोरिक अम्ल के साथ अभिक्रिया नहीं करता है, तनु हाइड्रोक्लोरिक अम्ल के साथ। और जो सोना और चांदी हैं ये भी जल्दी से, ये सोना तो बिल्कुल अभिक्रिया नहीं करता है। प्लेटिनम, सोने का जो रासायनिक प्रतीक है वो ये है, प्लेटिनम का ये है। ये दोनों भी अम्लों के साथ अभिक्रिया नहीं करते हैं, लेकिन एक स्पेशल मिक्सचर होता है अम्लों का, और उस मिक्सचर का नाम है एक्वारिजिया। ये आपको वैसे जो इसमें दिया होता है इस तरह के बॉक्स में, ये आप नहीं भी करोगे तो चलेगा, लेकिन कई बार इसमें से क्वेश्चन आ जाता है, जो इम्पोर्टेंट होते हैं वो आपको कर लेने चाहिए। एक्वारिजिया, और ये काफ़ी नॉलेज के लिए भी आपके ज़रूरी है। एक्वारिजिया जो है ये क्या है, इसमें अगर आप 100 मिलीलीटर बनाना चाहते हो तो 100 मिलीलीटर में आपको 75 मिलीलीटर जो है वो एच सी एल लेना होगा, सांद्र, ठीक है, सांद्र हाइड्रोक्लोरिक अम्ल, और इसके अंदर आपको मिलाना होगा 25 मिलीलीटर सांद्र नाइट्रिक अम्ल। ये जो मिश्रण बनेगा इन दोनों अम्लों का, जिसमें कि अनुपात है तीन अनुपात एक, तीन हाइड्रोक्लोरिक अम्ल के लिए, सांद्र हाइड्रोक्लोरिक अम्ल के लिए, और एक सांद्र नाइट्रिक अम्ल के लिए। सीधा सीधा सा ये क्या है इसमें कि अगर आपको 100 मिलीलीटर एक्वारिजिया लेना है तो आपको उसमें 75 मिलीलीटर सांद्र हाइड्रोक्लोरिक अम्ल और 25 मिलीलीटर सांद्र नाइट्रिक अम्ल लेना होगा। और जो एक्वारिजिया है ये इतना प्रबल मिक्सचर है, इतना प्रबल है ये कि ये सोने को भी गला देता है, मतलब सोना भी इसमें इसके साथ अभिक्रिया कर लेता है, सोना भी इसमें घुल सकता है।
जबकि सोने के साथ कोई भी दूसरा अम्ल जब अकेला है तो ना ही सल्फ्यूरिक अम्ल, ना ही नाइट्रिक अम्ल, ना ही हाइड्रोक्लोरिक अम्ल, इन तीनों में से कोई भी इसके साथ अभिक्रिया नहीं करता है। लेकिन एक्वा रिजिया जो है वो सोने को भी, गोल्ड को भी गला सकता है, ठीक है, और ये गोल्ड और प्लेटिनम दोनों को ही गला सकता है। इसके बाद हम देखेंगे जो अगला रासायनिक गुणधर्म है धातुओं का, वो है कि अन्य धातु लवणों के विलयन के साथ धातुएँ कैसे अभिक्रिया करती हैं। दूसरे धातुओं के विलयन हैं, धातुओं के लवण हैं, उनके साथ धातु कैसे अभिक्रिया करती है, इसका क्या मतलब है? अन्य धातु लवण, धातु का लवण लेकिन किसी दूसरी धातु का लवण के साथ धातु, जैसे कि आपने धातु ले ली है जिंक और अन्य धातु का लवण, अन्य धातु का लवण जैसे कि आपने ले लिया आयरन क्लोराइड, ठीक है। कोई भी धातु दूसरी धातु के लवण के साथ कैसे अभिक्रिया करती है ये हम यहाँ पर देखेंगे। इसके लिए भी एक प्रयोग है, पहले आप इसको समझो ध्यान से ये कैसे करते हैं, और फिर मैं आपको चित्रों के माध्यम से समझाऊंगी कि इसमें क्या होगा। कॉपर का एक तार लेना है और आयरन की एक की लेनी है, ठीक है। कॉपर के तार को परख नली में रखे आयरन सल्फेट के विलयन में। इसके लिए मैं आपको एक बार परख नली बनाकर बताती हूँ। आपने जो है ना दो परख नली लेनी है। एक आपने परख नली ली, इसके अंदर जो आपने घोल लिया है ना वो है आयरन सल्फेट का घोल। आयरन सल्फेट का घोल लिया है हमने इसके अंदर, जो कि हरे रंग का घोल बनेगा इसका। थोड़ा सा जल के अंदर आयरन सल्फेट को थोड़ा सा घोलना है और वो हमने इस परख नली में ले लिया। एक दूसरी परख नली में हमने क्या लेना है, दूसरी परख नली में हमने कॉपर सल्फेट को पानी में घोलकर उसका घोल लेना है। ये होगा नीला और ये होता है हरा। अब हमें क्या करना है, हमने अभी पढ़ा शुरू में कि हमें कॉपर की तांबे की एक तार लेनी है। तांबे की तार सबके घर में मिल जाती है, नहीं तो आप कोई भी बिजली की तार अगर आपके पास रखी है, टुकड़ा रखा है किसी भी तार का, तो उसका ऊपर का कवर जो रबड़ होता है वो उतार दो, अंदर से तार निकलाएगी। वो तांबे की तार आपने इसके अंदर डाल देनी है, ठीक है। मान लो ये तार का टुकड़ा है, इसको अच्छे से इकट्ठा करके, ठीक है, आपने इस तरह से इकट्ठा करके आपने इसके अंदर डाल देना है, ठीक है। ये क्या है, ये है तांबे की तार। और कॉपर सल्फेट के विलयन में आपने लोहे की एक कील डाल देनी है, लेकिन ये जो कील है ना, जंग लगी हुई नहीं होनी चाहिए। इस कील पर जंग नहीं लगा होना चाहिए, नई कील होनी चाहिए। और नई कील भी है तो भी आपको उसको रेगमाल से साफ़ करना है। मैंने आपको पहले भी बताया था कि रेगमाल से साफ़ करना ज़रूरी होता है। अब आपने इन दोनों परखनलियों को 20-20 मिनट के लिए छोड़ देना है। ज़्यादा से ज़्यादा आप आधे घंटे के लिए इनको छोड़ दो ऐसे ही। ये डालने के बाद आधे घंटे के लिए आपने इसको छोड़ देना है। आधे घंटे के बाद आप जब इनको देखोगे, इसमें आपको कोई भी परिवर्तन नहीं मिलेगा। ये ऐसे का ऐसे मिलेगा जैसा आपने डाला था। ये अगर मैं इसको लिख देती हूँ ए, ए परख नली है ये, इसमें कोई परिवर्तन नहीं है। लेकिन जो ये बी परख नली है इसमें आपको परिवर्तन मिलेगा। इसमें जो ये नीला रंग था ना, ये हल्का हल्का हरा हो चुका होगा। आपने जो ये तार और कील है ये धागे से बांध कर लटकाने हैं ताकि इनको बाद में आप आसानी से निकाल भी सको। ठीक है, आपने इसको धागे से बांध कर लटकाना है। और जब आप ये कील निकालोगे इसमें से बाहर, तो कील के ऊपर आपको, कील आपने नया लिया था बिल्कुल, लेकिन कील के ऊपर आपको भूरा भूरा सा लाल लाल सा चमकदार पदार्थ लगा हुआ दिखाई देगा। इसका मतलब यहाँ पर परिवर्तन हुआ है। जो बी परख नली है इसमें परिवर्तन हुआ है, लेकिन यहाँ पर कोई परिवर्तन नहीं हुआ ए परख नली में, ये वैसे का वैसे है। परिवर्तन नहीं हुआ का मतलब है यहाँ कोई रासायनिक अभिक्रिया नहीं हुई है, जबकि यहाँ रासायनिक अभिक्रिया हुई है। ठीक है, तो यही क्रियाकलाप में बताया हुआ है। अब मैं आपको ये कुछ कि ये कैसे दिखेंगे, जब आप ये प्रयोग करोगे तो ये कैसे दिखेंगे वो मैं आपको कुछ तस्वीरों की मदद से दिखाती हूँ, आपको देख के समझ आएगा। आप देखो इसमें दो परख नलियाँ हैं। यहाँ पर जो मैंने आपको दो परख नलियाँ लेने के लिए बोला था, एक में कॉपर सल्फेट, एक में आयरन सल्फेट। तो मैंने यहाँ पर आयरन सल्फेट वाला नहीं लिया, दिखा रही हूँ मैं आपको। इन परख नलियों में, इन चित्रों में जो दिखाया गया है, इनमें परख नलियों में सिर्फ कॉपर सल्फेट डाला गया है, दोनों में ही कॉपर सल्फेट है और कॉपर सल्फेट का नीला घोल होगा ये। ठीक है, और इसके बाद जब आप इसके अंदर ये इस तरह का आप देख रहे हो रंग इसमें दिखाई दे रहा है नीला, तो एक परख नली को हमने यहीं छोड़ देना है, यहाँ इस स्टैंड में ही छोड़ देना है बी परख नली को। और दूसरी परख नली का क्या करना है, दूसरी परख नली को ऐसे स्टैंड में लगाना है। ये स्टैंड में लगाया हुआ है और इसमें ये धागा है, धागे से बांधकर कील टंगाया हुआ है। ठीक है, आप देखो कील है इसमें, अगर आपको दिख रहा है तो इसमें ये कील टंगाया हुआ है और आपको कील बिल्कुल चमकदार दिख रहा होगा जैसे दिखता है, इसका मतलब नया कील है। आपने इसको ऐसे ही कील लटकाकर 20 मिनट के लिए या आधे घंटे के लिए छोड़ देना है। उसके बाद कैसे दिखेगा आप देखो, कील जब आप निकालोगे ना इसमें से आपको ऐसे दिखेंगे वो। आप कील के ऊपर देख रहे हो, ऐसा रंग किसका होता है? ऐसा रंग होता है तांबे का, है ना? क्योंकि घोल के अंदर क्या था? घोल के अंदर तो तांबे का विलयन था, कॉपर सल्फेट। कॉपर क्या है? तांबा ही तो होता है। घोल में तांबे का सल्फेट का विलयन था, तो वो जो तांबा था इसके अंदर, वो तांबा इसके ऊपर कील के ऊपर लग गया, सारा चिपक गया। तो घोल के रंग का क्या हुआ? घोल के रंग का देखो, घोल का रंग हरा हो गया थोड़ा थोड़ा, जबकि पहले ये ऐसा ही था नीला, लेकिन हमने इसके अंदर कील डाली, कील निकाली बाहर बीस मिनट के बाद, तो उसके ऊपर तांबा चढ़ तांबा चढ़ चुका था और इस घोल का रंग हरा हो चुका है। अब ये क्यों हुआ है? ये हुआ है कॉपर सल्फेट के विलयन और लोहे के बीच, लोहा कहाँ से आया? कील से। लोहे के बीच अभिक्रिया के कारण ये परिवर्तन हुआ है। और अभिक्रिया क्या हुई है? अभिक्रिया हुई है कि जब आपने लोहे की कील को कॉपर सल्फेट के विलयन में डाला तो लोहे ने क्या किया? लोहे ने कॉपर को निकालकर बाहर कर दिया और कॉपर अलग हो गया और कॉपर की जगह पर लोहा आ गया। तो जो विलयन है, विलयन में अब विलयन बन गया है अब आयरन सल्फेट का, और आयरन सल्फेट का, लोहे के सल्फेट का जो विलयन है वो हरे रंग का होता है, जो आपको इसमें दिखाई दे रहा है। और जो तांबा है वो कहाँ गया? वो कील पर, कील पर उसकी परतें बन गई। ठीक है, तो इस अभिक्रिया के कारण हुआ। लेकिन जो मैंने आपको बताया था, जैसा कि आपकी क्रियाकलाप में दिया हुआ है कि आपने एक और परख नली भी लेनी है जिसमें कि आपने आयरन सल्फेट लेना है, ठीक है, जो हमने इस इस चित्र में नहीं दिखाया हुआ है। दूसरी परख नली में आयरन सल्फेट लिया था और उसमें कॉपर डाल दिया था, ठीक है, लेकिन वहाँ कोई भी परिवर्तन नहीं हुआ, वहाँ कोई भी परिवर्तन नहीं हुआ। इसका मतलब क्या है कि कॉपर जो है लोहे को निकाल कर बाहर नहीं कर सकता है, कॉपर लोहे को निकाल कर बाहर नहीं कर सकता है, जबकि लोहा कॉपर को बाहर निकाल दिया उसने। आप समझ रहे हो इसको देखकर कि ये जो मैंने आपको अभी पिक्चर्स दिखाई हैं, फोटोज़ दिखाई हैं, उन फोटोज़ से ये पता चला कि लोहे ने कॉपर सल्फेट के विलयन में से कॉपर को निकाल कर बाहर कर दिया और जो विलयन है वो बन गया लोहे के सल्फेट का। लेकिन अगर हम विलयन लेते हैं लोहे के सल्फेट का, आयरन सल्फेट का, और उसमें तांबा डाल देते हैं, उसकी तार डाल देते हैं, तो कोई परिवर्तन नहीं होता। तो तांबा जो है वो लोहे को निकाल कर बाहर नहीं कर सकता, जबकि लोहा तांबे को निकाल कर बाहर कर सकता है। अब आप इसको जो है ना एक आ, एक तरह से आप सोचो, आपकी क्लास में तीन बच्चे हैं, दो बच्चे हैं आपकी क्लास में, ठीक है, और वो उन दोनों बच्चों में से एक जो है वो बहुत ताकतवर है और एक जो है वो कमज़ोर सा है और डरपोक है। तो जो डरपोक बच्चा है, जो ताकतवर बच्चा है, वो अगर जिस बेंच पर कमज़ोर बच्चा बैठा हुआ है, उस बेंच पर बैठना चाहता है तो वो आसानी से उसको हटाकर दूसरे बेंच पर भेज सकता है। जो ताकतवर बच्चा है, वो कमज़ोर बच्चे को हटा देगा उसके बेंच से और उसकी जगह ले लेगा। लेकिन अगर कमज़ोर बच्चा उसको हटाना चाहे, ताकतवर बच्चे के बेंच पर बैठना चाहे तो क्या वो कर सकता है? नहीं कर सकता। तो यहाँ बिल्कुल ऐसा ही है अभिक्रिया में कि जो कॉपर है, वो लोहे से ज़्यादा पावरफुल नहीं है, इसलिए वो लोहे सल, के सल्फेट में से, आयरन सल्फेट में से उसको बाहर नहीं निकाल सकता। लेकिन क्योंकि आयरन जो है वो ज़्यादा पावरफुल है, इसलिए वो कॉपर सल्फेट में से कॉपर को बाहर निकाल सकता है। ठीक है? तो ये वही बताया हुआ है कि अभिक्रियाशील धातु जो है, जो अधिक अभिक्रियाशील, जहाँ पर हम लिखेंगे अधिक अभिक्रियाशील धातु अपने से कम अभिक्रियाशील धातु को उसके यौगिक के विलयन में से, विलयन में से निकाल सकती है। ऐसा नहीं है कि आपने कॉपर सल्फेट के साथ लोहे की कील रख दी, तब भी ऐसा, ऐसी अभिक्रिया हो जाएगी। नहीं, तब कुछ भी नहीं होगा। विलयन में लेना है आपको कॉपर सल्फेट को। अधिक अभिक्रियाशील धातु कम अभिक्रियाशील धातु को उसके विलयन में से, उसके यौगिक के विलयन में से विस्थापित कर देती है। और ये कैसी अभिक्रिया होती है? इस अभिक्रिया को विस्थापन अभिक्रिया कहते हैं। ये भी आप विस्थापन अभिक्रिया आपने पढ़ा होगा तो उसमें अच्छे से समझ चुके होंगे। तो वही यहाँ पर मैं आपको बताने की कोशिश कर रही हूँ कि जो अभिक्रियाशील आपने पढ़ा कि कई धातुएँ जो हैं वो बहुत अधिक अभिक्रियाशील हैं, कुछ बिल्कुल कम है और कुछ बीच की हैं, मतलब ना तो बहुत ज़्यादा अभिक्रियाशील है ना कम अभिक्रियाशील है। तो जो अधिक अभिक्रियाशील धातु होती है ना, वो कम अभिक्रियाशील, उससे कम अभिक्रियाशील धातु को उसके यौगिक के विलयन में से निकाल सकती है, विस्थापित कर सकती है, उसकी जगह ले सकती है। ठीक है, तो हम, हमने ये भी देख लिया कि धातुओं की अभिक्रियाशीलता समान नहीं होती है। हमने ऑक्सीजन के साथ धातुओं की अभिक्रियाशीलता को देखा, जल के साथ देखा और अम्ल के साथ भी देखा, लेकिन सभी धातुएँ इनके साथ समान तरह से समान रूप से अभिक्रिया नहीं करती हैं। तो हम इसलिए इनको, इनकी अभिक्रियाशीलता के घटते क्रम में नहीं रख पाए थे। लेकिन अब हम ऐसा करके इस प्रयोग के द्वारा, इस तरह के प्रयोग के द्वारा, इस प्रयोग के द्वारा नहीं, इस प्रयोग से तो हमें सिर्फ ये पता चला कि जो तांबा है वो कम अभिक्रियाशील है और लोहा ज़्यादा अभिक्रियाशील है। लेकिन हमें कोई भी दो धातुओं के बारे में अगर पता लगाना है कि कौन सी अधिक अभिक्रियाशील है और कौन सी नहीं है, जैसे हमने ज़्यादातर हमने ये पाया कि जो एल्यूमिनियम है, जिंक है, ठीक है, और आ, लोहा है, इनकी अभिक्रियाशीलता ज़्यादातर हमने एक जैसी ही पाई, ऑक्सीजन के साथ और जल के साथ। लेकिन अब हम इस प्रयोग के द्वारा हम ये पता लगा सकते हैं कि इनमें से कौन सी अधिक अभिक्रियाशील है। तो इनका तो हमें ऐसे ही हमें क्या करना है, अब हमें आयरन सल्फेट का एक विलयन लेना है, ठीक है, आयरन के यौगिक का विलयन लेना है और इसमें डालना है हमें जिंक। अगर जिंक इसको निकाल कर बाहर कर देता है, अभिक्रिया हो जाती है, तो जिंक ज़्यादा अभिक्रियाशील है, और नहीं होती है तो मतलब जिंक लोहे से कम अभिक्रियाशील है। इस तरह से हम धातुओं की अभिक्रियाशीलता को बहुत आसानी से समझ सकते हैं और ये बहुत फ़ायदेमंद भी है। ये पता लगाने में हम इससे फ़ायदेमंद कैसे हैं जो हम अभी तक नहीं समझ पाए थे। तीन चार धातुओं के बारे में हमें नहीं पता चल रहा था कि इनमें से कौन सी अभिक्रियाशील ज़्यादा है और कौन सी कम है, वो समान अभिक्रियाशील लग रही थी हमें। उनके बारे में अब हम पता लगा सकते हैं कि कौन सी अधिक अभिक्रियाशील है और कौन सी कम अभिक्रियाशील है। तो इस तरह से आपने इस वीडियो में धातुओं की अम्लों के साथ अभिक्रिया किस तरह से होती है और धातुएँ दूसरी धातु के लवणों के साथ कैसे अभिक्रिया अभिक्रिया करती हैं वो भी आपने देखा। और आप इनको ध्यान से, क्योंकि इनमें से बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस बनते हैं और वो एग्ज़ाम्स में आते भी हैं, इसलिए आपने इनको ध्यान से पढ़ना और समझना है। ओके।